तक शिवसेना का चुनाव चिन्ह uddhav thackeray को वापस नहीं मिल जाता है, तब तक उनको कोशिश करनी चाहिए कि विधायकों की संख्या बढ़ाई जा सके और आने वाले समय में कैसे एक रणनीति बना करके eknath shinde को टक्कर दी जा सके, क्योंकि जनता ने तो आखिरकार uddhav thackeray को ही चुन करके सत्ता में लेकर के आई थी।
नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। स्वागत है आपका इस खास प्रोग्राम में जिसका नाम है सियासी संग्राम। यहाँ हम चर्चा करेंगे महाराष्ट्र के बारे में। दरअसल अगर महाराष्ट्र की बात करी जाए तो eknath shinde एक बड़ा कार्यक्रम का आयोजन करते हैं, इसको नाम दिया जाता है भूषण पुरस्कार, और यहाँ पर जो है वो हजारों की संख्या में भीड़ मौजूद नजर आती है। हालांकि टेम्परेचर की अगर बात करी जाए तो ये अड़तीस से चालीस डिग्री का था और लू चलती है, तमाम जो लोग हैं यहाँ पर वो बीमार हो जाते हैं, कई लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ती है। महाविकास अघाड़ी को ये जो मौका है ये कहीं ना कहीं मिल जाता है कि उद्धव सर, माफ कीजिएगा, eknath shinde की सरकार से पूछा जाए कि जनता के लिए जो आप तमाम तरह के वादे कर रहे हैं, यहाँ पर जनता को बुलाते हैं, खुद जो है वो एसी कूलर में बैठते हैं लेकिन जनता धूप में बैठती है। फिलहाल जो मुद्दे थे वो यही मुद्दे थे कि विकास दरअसल महाराष्ट्र से लगभग गायब हो गया है। लगातार इस बात का दावा जो है वो uddhav thackeray और महाविकास अघाड़ी गठबंधन कर रहा है कि जो प्रोजेक्ट्स जो है उनकी सरकार में लाए जा रहे थे या फिर ये दावा किया जा रहा था कि कुछ वक्त में ये प्रोजेक्ट्स महाराष्ट्र में लाए जाएंगे, लेकिन अब स्थिति जो है वो लगभग पलटती हुई नजर आ रही है। ऐसे कई प्रोजेक्ट जो है वो ये कहा जा रहा है कि गुजरात चले गए या फिर उन्होंने जो है वो महाराष्ट्र राज्य छोड़ दिया है। महाविकास अघाड़ी गठबंधन ये भी लगातार दावा कर रहा है कि जो eknath shinde, शिंदे का जो नगर है, यानी कि जहाँ के वो रहने वाले जो शहर है, उसमें लगभग जो है वो चार साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की परियोजनाएं जो है वो की जा रही हैं और ये परियोजनाएं सौंदर्यीकरण की हैं। इसमें अगर चालीस पचास करोड़ रुपया खर्चा होता तो ये लगातार कहा जा रहा है कि ठीक था। तो यही जानने की कोशिश करेंगे कि महाराष्ट्र में दरअसल आखिर क्या uddhav thackeray की सरकार फिर से बनती हुई नजर आएगी, क्या raj thackeray इसमें उनका समर्थन करते हुए नजर आएंगे? तो आप, आपसे यही मैं जानना चाहूंगा, पहला सवाल यही रहेगा कि क्या uddhav thackeray को raj thackeray का साथ मिलेगा? क्योंकि बीजेपी की अगर बात करी जाए तो ये आरोप न सिर्फ raj thackeray लगा रहे हैं बल्कि तमाम ऑपोजिशन की पार्टियां लगा रही हैं कि महाराष्ट्र कहीं ना कहीं विकास से वंचित नजर आ रहा है।
देखिए, raj thackeray का अभी जो स्टैंड है वो बिल्कुल न्यूट्रल चल रहा है। मुझे ऐसा नहीं लगता है कि uddhav thackeray के खिलाफ जो बोलते हुए नजर आए या फिर उनके समर्थन में बोल रहे हैं या फिर eknath shinde के समर्थन में बोलते हुए नजर आए, क्योंकि इस समय वो अपनी अलग पार्टी बना करके अपनी अलग जो उनकी राय है वो रखते हुए नजर आ रहे हैं। हमने देखा है कि eknath shinde पर भी वो कैसे हमलावर रहे हैं और uddhav thackeray पर भी उन्होंने कई निशाना साधे हैं। तो ऐसे में raj thackeray मुझे नहीं लगता है कि uddhav thackeray का समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं या फिर uddhav thackeray की दोबारा से सरकार बनाने में वो मदद कर सकेंगे। uddhav thackeray इस वक्त उनको जरूरत है कि विधायकों की संख्या बढ़ाना और अपने जो पार्टी है उसको मजबूत करना किसी तरीके से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला अभी तक आया नहीं है, अंतिम फैसला अभी आना बाकी है चुनाव चिन्ह को लेकर के। जब तक शिवसेना का चुनाव चिन्ह uddhav thackeray को वापस नहीं मिल जाता है तब तक उनको कोशिश करनी चाहिए कि विधायकों की संख्या बढ़ाई जा सके और आने वाले समय में कैसे एक रणनीति बना करके एकनाथ शिंदे को टक्कर दी जा सके, क्योंकि जनता ने तो आखिरकार uddhav thackeray को ही चुन करके सत्ता में लेकर के आई थी।
बिल्कुल, uddhav thackeray जो है वो जनता की वजह से सीएम बने थे, हाँ। लेकिन एक बड़ा सवाल यहाँ पर मानसी ये भी खड़ा होता है कि भूषण पुरस्कारों का जो आयोजन किया जाता है, अमित शाह को लेकर ये कहा जाता है कि उन्हें दरअसल जल्दी जाना था, इसलिए इस रैली को दोपहर के एक से लेकर दो बजे के बीच का इसका आयोजन शुरू हुआ और उसके बाद जो तमाम लोग हैं लू लगने की वजह से उनकी मौत हो जाती है। तो आपको क्या लगता है कि सरकार की इसके ऊपर क्या जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या eknath shinde को मॉरल तौर पर अपना इस्तीफा नहीं दे देना चाहिए?
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जिम्मेदारी सरकार की ही बनती है कि जब आप इतनी गर्मी में जनता को संबोधित कर रहे हैं, उनको बुला रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको उनका ध्यान है वो ज़रूर रखना चाहिए था। आपको जल्दी जाना था, लेकिन उसके बावजूद आपने जनता को बुलाया और इतनी गर्मी में उन लोगों के को बुलाया गया, तो कहीं ना कहीं ये जो बात है वो सवाल या निशान खड़े करती है एकनाथ शिंदे सरकार पर भी। तो एकनाथ शिंदे आखिरकार जब महाराष्ट्र में उनकी सरकार है वो आखिरकार क्या कर रहे थे? क्या उनको जवाब, उनकी जवाबदेही नहीं बनती है कि जनता को जो इतनी तादाद में वहां पर बुलाया गया, कोई इंतजाम नहीं किए गए थे गर्मी से निपटने के? तो तमाम ये सवाल हैं जो एकनाथ शिंदे सरकार पर बनते हैं और उनको इसका जवाब देना भी चाहिए।
बिल्कुल, अगर महाविकास अघाड़ी गठबंधन की बात करी जाए तो तमाम नेता अब एक सुर में उद्धव माफ कीजिएगा eknath shinde के खिलाफ नजर आ रहे हैं। और यहाँ पर उन्होंने एक ये भी सवाल किया, कन्हैया कुमार ने खासतौर पर हमला बोला और उनसे पूछा कि अगर बात करी जाए नेताओं की तो तमाम नेता देखें, तमाम तरह की रैलियां देखें, लेकिन यहाँ पर जो है वो बिल्कुल उलट होता हुआ नजर आ रहा है। बीएमसी चुनाव की अगर बात करी जाए तो तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है। तो आपको क्या लगता है, क्या बीजेपी यही चाह रही है कि लोकसभा के चुनाव से कुछ समय पहले ही बीएमसी के चुनाव, ताकि एक लहर में आसानी से जीत हासिल की जा सके?
बिल्कुल, महाविकास अघाड़ी के टूट की खबर इसलिए चल रही है क्योंकि हमने देखा है कि लगातार कैसी खबरें आ रही हैं। महाविकास अघाड़ी गठबंधन की टूट की खबरें इसलिए हैं क्योंकि कांग्रेस में जिस तरीके से फूट की खबरें हैं, कांग्रेस पार्टी अपना स्टैंड क्लियर नहीं करवा कर पा रही है वीर सावरकर के बयान को लेकर के। कहीं ना कहीं राहुल गांधी बयान दे ही देते हैं वीर सावरकर पर और कांग्रेस पार्टी कहती हुई नजर आती है कि वीर सावरकर पर वो बच करके बयान देंगे, लेकिन वहीं शरद पवार भी कहते हैं कि राहुल गांधी का वो समर्थन करते हैं, लेकिन हाँ वीर सावरकर पर उनको सोच समझ के बोलना चाहिए। uddhav thackeray राहुल गांधी को चुनौती दे देते हैं, इसके बावजूद महाराष्ट्र में घमासान देखने को मिलता है। राहुल गांधी वीर सावरकर के पोस्टर उनको देखे गए जब उन्होंने कर्नाटक पहुंचे थे तो जनसभा को उन्होंने संबोधित किया था केरल के वायनाड में, वहां पर भी पोस्टर्स देखने को मिले कि मैं वीर सावरकर हूँ, मैं गांधी हूँ, मैं वीर सावरकर नहीं हूँ, मैं माफी मांग करके भागने वालों में से नहीं हूँ। तो ये बात उनकी तरफ से कही गई। तो ऐसे में वीर सावरकर को लेकर के जो राहुल गांधी का स्टैंड है वो क्लियर नहीं हो पा रहा है और इसी को लेकर के महाविकास अघाड़ी गठबंधन जो है वो टूट की कगार पर है। लेकिन हाँ, एनसीपी इस वक्त दावा करती हुई नजर आ रही है कि कहीं ना कहीं राहुल गांधी का के साथ वो है और कांग्रेस पार्टी भी साथ में है हमारे, लेकिन जो टूट की खबरें हैं वो किसी से छिपी नहीं है। हमने देखा है कि शरद पवार भी किस तरीके से तमाम बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। अजीत पवार पर लगातार ये अटकलें लगाई जा रही थी कि वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं किसी भी समय, लेकिन हालांकि उन्होंने साफ कर दिया अब कि वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल नहीं होंगे, वो एनसीपी में ही हैं और उन्हीं का साथ देते रहेंगे। लेकिन तमाम जो अटकलें इस वक्त लगाई जा रही है महाविकास आघाड़ी गठबंधन के टूट को लेकर के, तो उसको लेकर के राहुल गांधी को इस वक्त अपना स्टैंड क्लियर करने की जरूरत है।
बिल्कुल, राहुल गांधी को अपना स्टैंड क्लियर करने की ज़रूरत है, लेकिन एक सवाल ये भी रहेगा कि शरद पवार की अगर बात करी जाए तो सुनने में आ रहा है कि 30 उनके विधायक जो eknath shinde की पार्टी में जाकर शामिल हो सकते हैं। ये भी खबरें आ रही थी कि शरद पवार और बीजेपी का गठबंधन हो सकता है, तो आपको क्या लगता है क्या शरद पवार मजबूरन ही सही बीजेपी के साथ जाते हुए नजर आएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस वक्त जो जानी जा रही है वो इसी मसले पर जानी जा रही है कि ईडी सीबीआई का शिकंजा एक तो तमाम विपक्षी पार्टियों पर कसा जा रहा है, दूसरा है कि विधायकों की जो संख्या है वो अपने खेमे में करने में बहुत बड़ी सफलता हासिल कर लेती है भारतीय जनता पार्टी, और उसकी वजह से हमने देखा है कि महाराष्ट्र में किस तरीके से उन्होंने सत्ता जो है अपने हाथ में कर ली और uddhav thackeray की सरकार गिरा दी। तो कहीं ना कहीं यही सवाल आखिरकार लोगों के जहन में भी है कि जब uddhav thackeray को जनता ने चुन करके लेकर के आई थी, तो ऐसे में विधायकों की संख्या अपने खेमे में कर करके भारतीय जनता पार्टी ने एक रणनीति के तहत उद्धव सरकार गिरा दी, और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की ये रणनीति भी रही है कि विधायक जो है वो अपने खेमे में लाया जा सके और विधायकों की जो सरकार है वो अपनी बनाई जा सके। तो ये लगातार बयानबाजी चलती रहती है इस मसले पर।
बिल्कुल, महाराष्ट्र में अगर बात करी जाए तो सियासी राजनीति जो है वो गरमाई हुई है। सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला भी आना बाकी है, हालांकि eknath shinde के पक्ष में होगा या फिर उद्धव के पक्ष में होगा, ये कहीं ना कहीं जनता बेहतर तरीके से बता पाएगी। और ये भी आपको बताते चले कि लगभग इस बात को अब 20 दिन हो जाएंगे जब ये कहा गया था कि सुरक्षित रख लिया गया है फैसला और इस फैसले को जल्दी सुना दिया जाएगा। लगातार इस बात की खबरें भी आ रही हैं कि शायद चुनावी और राजनीतिक फायदा उठाने के लिए बीजेपी ऐसा करती हुई नजर आ रही हो। फिलहाल आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताएगा। देखते रहिए NEXT9NEWS। नमस्कार।